जी नमस्कार साथियों, गुड मॉर्निंग प्यारे दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम, राधे राधे। यूपी पुलिस, यूपी पुलिस सिपाही, एसआई, रेडियो ऑपरेटर के जो तमाम एग्जाम हैं या कोई भी एग्जाम सेंट्रल या स्टेट गवर्नमेंट का आप देना चाहते हो और उसमें आपको वास्तव में दिक्कत है कम समय में राइट क्वेश्चन करने की, या क्वेश्चन ही आपके सही नहीं हो रहे हैं, तो हिंदी की टेंशन ख़त्म करने के लिए 20 मिनट के शो में आप सभी दोस्तों का हार्दिक अभिनंदन और स्वागत है। प्यारे दोस्तों, हम रोज़ लाइव होंगे सेम इसी टाइम, ठीक है, 20 मिनट के लिए, और उस 20 मिनट में हम एक टॉपिक को करेंगे कंप्लीट, वो भी शॉर्ट ट्रिक के साथ। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, आज से मैंने 20 मिनट का शो शुरू किया है। एक बहुत अच्छा दिन है, मंगलवार, हनुमान जी का दिन है। शॉर्ट ट्रिक के साथ हम टॉपिक पढ़ेंगे ग्रुप बना बना के। इस ग्रुप के अंतर्गत पहला जो प्यारे दोस्तों टॉपिक है वो आज का हम लेंगे समास। तो समास की जितनी भी शॉर्ट ट्रिक है वो आपको बताएंगे। आपको ये ध्यान रखना है दोस्तों, यहाँ अब जो क्लास चलेगी यानी कि आज से लेके इस सप्ताह, वो चलेगी ग्रुप नंबर एक की क्लास। और इस ग्रुप नंबर एक के अंदर हम ये जो टॉपिक पढ़ेंगे, एक टॉपिक होगा प्यारे दोस्तों यहाँ समास, ये आपको ध्यान रखना है। दूसरा टॉपिक होगा इसमें विराम चिन्ह। दूसरा टॉपिक क्या होगा, विराम चिन्ह। यहाँ मैं रोज़ टॉपिक उस पर पोस्टर पे नहीं डलवाऊंगा, आपको यहाँ पे बता रहा हूँ। तीसरा टॉपिक होगा लिंग, यहाँ पे लिंग के बारे में जानेंगे। चौथा टॉपिक होगा प्यारे दोस्तों यहाँ पे वचन के बारे में जानेंगे। और इसके बाद में यहाँ पे प्यारे दोस्तों हम जो टॉपिक लेंगे वो लेंगे यहाँ पर मुहावरे और कहावतों का, क्योंकि इससे भी संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं, मुहावरे और कहावतें। इस तरीके से हम यहाँ अपने ग्रुप में, हर ग्रुप में पांच टॉपिक को लेंगे। तो ये प्यार, प्यारे दोस्तों पहला ग्रुप हमारा हुआ समास, विराम चिन्ह, लिंग, वचन, मुहावरे और कहावतें। इनको करते समय किन चीज़ों का ध्यान रखना है वो आपको करना है। ऐसे फिर जब ये कंप्लीट होगा ग्रुप नंबर दो, इस तरीके से पूरे प्यारे दोस्तों दस ग्रुप के अंतर्गत हम पूरी हिंदी को कर देंगे आपकी कंप्लीट और आपके पेपर से पहले, ठीक है। यहाँ पर आज का जो टॉपिक है हमारा वो टॉपिक है समास। तो समास से जो यहाँ से प्रश्न बनेंगे, एक प्रश्न तो प्यारे दोस्तों आपका ये बनेगा, बस चीज़ों को आपको समझना है, ध्यान से सुनना है, ठीक है। तो ये जो बना है एक प्रश्न तो ये है कि सम और आस से मिलके बना है, इसमें सम क्या है, उपसर्ग है, ये आपका मूल शब्द है। दूसरा इसका शाब्दिक अर्थ पूछा जाता है, शाब्दिक अर्थ इसका होता है संक्षेप, ठीक है। तीसरा आपको ये ध्यान रखना है, पूछा जाता है समास के भेद। तो समास के जो भेद होते हैं प्यारे दोस्तों वो चार भी होते हैं, और समास के भेद हमारे ये आपको ध्यान रखना है छः भी होते हैं। तो चार से छः, अब ये चार और छः का चक्कर क्या है, चार छः का चक्कर ये है क्योंकि इनमें से आपको ये ध्यान रखना है जो हमारा कर्मधारय समास है, कौन सा समास है, कर्मधारय, कर्मधारय व द्विगु समास। कर्मधारय व द्विगु समास जब ये तत्पुरुष के अंतर्गत चले जाते हैं, किसके अंदर चले जाते हैं? तत्पुरुष के अंतर्गत चले जाते हैं, तो उस समय समास के भेदों की संख्या कितनी हो जाती है? चार हो जाती है। ठीक है, इसके बाद फिर यहाँ से प्रश्न जो बनेगा हमारा वो बनेगा समास के भेद का, कि आखिरकार उस समास के अंतर्गत कौन-कौन से आते हैं समास के भेद। तो समास के भेद कितने हैं? समास के भेद है छः। इनमें से एक भेद है हमारा अव्ययी भाव समास। कौन सा समास है? अव्ययी भाव समास है। और इस अव्ययी भाव समास की जो short ट्रिक है वो short ट्रिक प्यारे दोस्तों हमारी ये है कि इसमें पहला पद अव्यय होता है और वो जो अव्यय है जिसको हम अविकारी भी कहते हैं, इसी अव्यय को हम क्या कहते हैं? अविकारी। अर्थात जो शब्द किसी लिंग वचन काल कारक में परिवर्तित ना हो उसी को हम कहते हैं अविकारी शब्द। तो जो पहला इसके अंतर्गत ये यहाँ से लेके यहाँ तक अव्यय है, तो इसका मतलब वो अविकारी अव्यय शब्द होगा। और इस अविकारी अव्यय के अंतर्गत वो एक तो रहेगा आपका उपसर्ग, यानी कि एक उपसर्ग होगा, उपसर्ग के साथ में कोई एक शब्द मिलेगा, तब जाके प्यारे दोस्तों वो प्रतिदिन शब्द बना देगा, प्रतिदिन शब्द बनाएगा, वो यहाँ पे निर्धन शब्द बनाएगा, इसके साथ साथ प्यारे दोस्तों वो पराक्रम शब्द बनाएगा। और इन सब में क्या है? अव्ययी भाव समास है। दूसरा जो अविकारी अर्थात अव्यय होता है वो होता है निपात। इसका मतलब ये हुआ कि अव्ययी भाव समास में दो जो शब्द होंगे उनमें से पहला शब्द या तो उपसर्ग या फिर निपात के रूप में होगा। उपसर्ग शब्दांश होते हैं, निपात शब्द होते हैं। और इसके अंतर्गत जैसे यहाँ पे हमने शब्द बनाया यथाशक्ति, यथा क्या है? निपात है। ऐसे यहाँ पे भरसक, भर क्या है? निपात है। ऐसे यहाँ तथा योग्यता, तथा क्या है यहाँ पे प्यारे दोस्तों हमारा निपात शब्द है। तो जहाँ पहला उपसर्ग मिले दो शब्दों में से निपात मिले तो वो क्या कहलाएगा? वो अव्ययी भाव समास कहलाएगा। तीसरा आपको ये ध्यान रखना है कि इसमें एक शब्द होगा अव्यय। क्या होगा? अव्यय। अव्यय के साथ में दूसरा भी कोई शब्द अव्यय हो सकता है, ठीक है, तो वो भी क्या कहलाता है हमारा अव्ययी भाव समास। जैसे फॉर एग्जाम्पल यहाँ जो हमने शब्द लिया है वो ले लिया हमने यहाँ धीरे धीरे, तो धीरे धीरे क्या है, ये दोनों के दोनों अव्यय शब्द हैं। यहाँ हमने शब्द ले लिया आजकल, तो ये भी क्या है इसमें अविकारी है। और यहाँ शब्द ले लिया हमने यहाँ पे अंदर और बाहर, तो इनमें पहला शब्द जो है अंदर बाहर में, अंदर अपने आप में अविकारी अर्थात अव्यय है, क्योंकि आप अंदर से अंदरे और अंदरी नहीं बना सकते। बहुत सारे बच्चे इसमें द्वंद्व समास बताएंगे, जबकि द्वंद्व नहीं है। द्वंद्व कब होता है? जब ये संज्ञा सर्वनाम विशेषण क्रिया होती है। जब ये शब्द संज्ञा सर्वनाम विशेषण क्रिया होते, जैसे पढ़ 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 चल, ठीक है, खेल कूद, वो अपने आप में द्वंद्व होता। लेकिन जब ये क्या है, ये अव्यय है, अव्यय अविकारी, जो किसी लिंग वचन काल कारक में बदलते नहीं हैं। तो एक तो short ट्रिक आपकी अव्ययी भाव समास की ये थी। दूसरी जो short ट्रिक है अव्ययी भाव समास की, जो समस्त पद होगा अव्ययी भाव समास में, समस्त पद मतलब क्या होता है? पूरा पद। समस्त पद नपुंसक लिंग का होगा। समस्त पद क्या होगा? नपुंसक लिंग का होगा, कभी भी पुल्लिंग और स्त्रीलिंग का नहीं होगा, नपुंसक लिंग शब्द होगा, ये आपको ध्यान रखना है। यहाँ जैसे फॉर एग्जाम्पल हमने यहाँ ये ले लिए, मैंने कहा यहाँ पे आजन्म, मैंने कहा यहाँ पे पर्यावरण, तो ये पर्यावरण जो है आजन्म शब्द आ गया। मैंने कहा यहाँ पर यहाँ वहाँ, मैंने कहा यहाँ यहाँ या यहाँ वहाँ, ये सारे के सारे न तो पुल्लिंग है ना स्त्रीलिंग है, ये सारे के सारे क्या है? नपुंसक लिंग के। अव्ययी भाव समास का कोई भी एग्जाम्पल प्यारे दोस्तों आपको ध्यान रखना है, पुल्लिंग स्त्रीलिंग का होता ही नहीं है, नपुंसक लिंग के शब्द होंगे। तीसरी short ट्रिक आपकी अव्ययी भाव समास की ये है कि यहाँ शब्द की आवर्ती, यहाँ आपको ध्यान रखना है, आवर्ती जो है, आवर्ती शब्द की समास कहाँ होता है? जहाँ दो शब्दों का योग हो। शब्द की आवर्ती, शब्द की आवर्ती बिना योजक चिन्ह, बिना योजक, बिना योजक चिन्ह के, शब्द की आवर्ती बिना योजक चिन्ह के जहाँ होगी वो क्या कहलाएगा? अव्ययी भाव समास। कैसे कहलाएगा? जैसे दिनों दिन, ये अव्ययी भाव समास है। रातों रात, ये भी अव्ययी भाव समास है। ये दिनों दिन है, रातों रात है, क्या है? रातों रात है। बातों बात है, बातों बात, हाथों हाथ, कानों कान, ये सारे के सारे हमारे क्या हैं? ये अव्ययी भाव समास के उदाहरण हैं। लेकिन अगर प्यारे दोस्तों हम इनको इस रूप में ले आए, इसको दिन और दिन में कर दूं मैं, ये द्वंद्व समास हो जाएगा। इसको मैं रात और रात में कर दूं इस तरह से योजक चिन्ह के साथ, द्वंद्व समास। इसको बात और बात के रूप में ले तो ये भी द्वंद्व समास, और इसको ये हाथ और हाथ के रूप में ले तो ये भी क्या कहलाएगा? द्वंद्व समास। यानी कि ये तो सारे के सारे आपके जो एग्जाम्पल है इनमें दोनों शब्दों की प्रधानता है, इसलिए ये द्वंद्व समास के एग्जाम्पल हैं। लेकिन ये बिना योजक चिन्ह के शब्द यहाँ आवर्ती कर रहा है, इसीलिए सारे के सारे क्या कहलाएंगे? इस कंडीशन के अनुसार ये सारे के सारे कहलाएंगे आपके अव्ययी भाव समास। ये क्या कहलाएंगे? अव्ययी भाव समास के एग्जाम्पल। ये आपको ध्यान रखना है। यहाँ दोनों शब्दों की प्रधानता है जिसकी वजह द्वंद्व समास है। यहाँ योजक चिन्ह आया है, योजक चिन्ह इसी हाइपन को कहते हैं जो हमने यहाँ प्रयोग किया है। लेकिन अगर अविकारी शब्दों के साथ हाइपन आएगा, फोर्थ और लास्ट इसकी short ट्रिक क्या है? अविकारी शब्दों के बीच में, अविकारी कौन से होते हैं? जो किसी लिंग वचन काल कारक बदलते नहीं। अविकारी शब्द के साथ योजक चिन्ह होगा, क्या होगा? योजक चिन्ह। अविकारी शब्दों के साथ योजक चिन्ह होने पर, होने पर क्या कहलाएगा? अव्ययी भाव समास कहलाएगा। जैसे फॉर एग्जाम्पल हमने यहाँ पे लिया, धीरे धीरे, ये अविकारी शब्द है। जल्दी जल्दी, ये भी अविकारी शब्द है। अलग अलग, ये भी अविकारी शब्द है। अलग अलग, ये सब क्या कहलाएंगे? ये सब कहलाएंगे हमारे अव्ययी भाव समास। तो ये तो थी अव्ययी भाव समास की हमारी short ट्रिक। इसके बाद में दूसरा जो समास है वो है हमारा द्वंद्व समास। द्वंद्व समास में दोनों पदों की प्रधानता होती है। दोनों पद, दोनों पद प्रधान समास ये कहलाता है, दोनों पद प्रधान। और इसमें जितने भी विलोम शब्द होंगे ये आपको ध्यान रखना है। इसके अंतर्गत क्या है, जितने भी विलोम शब्द हैं दुनिया के सारे विलोम शब्द द्वंद्व समास के उदाहरण हैं। आपको ये ध्यान रखना है। जितने भी विलोम शब्द है क्या है, जहाँ भी दो शब्दों के बीच में प्रतियोगिता का भाव हो, प्रतियोगिता हो, प्रतिस्पर्धा हो, क्या हो, प्रतियोगिता हो, प्रतिस्पर्धा हो, ठीक है, तो वो सारे के सारे प्रतियोगिता प्रतिस्पर्धा किसमें, जैसे राम और रावण के बीच में क्या थी, यहाँ पे कर्ण और अर्जुन के बीच में क्या थी, कर्ण और अर्जुन के बीच में प्रतियोगिता प्रतिस्पर्धा थी, इसलिए वो क्या कहलाएंगे। विलोम शब्द क्या है, लाभ हानि, ठीक है, जय पराजय, कोई भी विलोम शब्द आ जाए वो सारे के सारे क्या कहलाएंगे, द्वंद्व समास। इसके बाद आपको ध्यान रखना है जहाँ शब्द की आवर्ती हो, विकारी शब्द आवर्ती करें, क्या करें, विकारी शब्द, विकारी शब्द की आवर्ती, विकारी शब्द की आवर्ती हो रही है तो वो भी क्या कहलाते हैं, जैसे अभी हमने किया है, यहाँ हरा हरा हमने प्रयोग कर लिया, ठीक है, या यहाँ सुंदर सुंदर हमने प्रयोग कर लिया, ये सब क्या कहलाएंगे हमारे, पीला पीला है, हरा हरा है, छोटा छोटा बड़ा बड़ा है। कोई भी संज्ञा शब्द है तो संज्ञा की भी आवर्ती होगी। बेटा बेटा अगर हम कर रहे हैं तो ये संज्ञा शब्द है बेटा बेटा, ये आपको ध्यान रखना है। ये सर्वनाम शब्द है अपना अपना, तो संज्ञा सर्वनाम की आवर्ती हुई, यहाँ विशेषण की हुई, यहाँ पढ़ पढ़ है, ठीक है, यहाँ जा जा है, ये सब क्या है, विकारी शब्द है, संज्ञा सर्वनाम विशेषण क्रिया, तो ये भी सारे द्वंद्व समास के ही आपके उदाहरण बनेंगे। इसके बाद कहीं अर्ध आवर्ती हो रही हो विकारी शब्दों की, अगर अर्ध आवर्ती है, क्या है विकारी शब्दों की अर्ध आवर्ती है, अर्ध आवर्ती कैसे होगी, अर्ध आवर्ती जैसे यहाँ हमने प्रयोग कर लिया, चाय वाय कपड़ा वपड़ा, चाय वाय कपड़ा और वपड़ा, ये सारे क्या कहलाएंगे हमारे, ये अर्ध आवर्ती वाले भी हमारे द्वंद्व समास के उदाहरण कहलाएंगे। इसके बाद इसकी short ट्रिक है, संबंध को प्रकट करे, किसको प्रकट करे, संबंध को प्रकट करे, तो वो भी क्या कहलाते हैं, जहाँ दो समस्त पद संबंध को प्रकट करते हैं वो भी क्या कहलाते हैं हमारे द्वंद्व समास। पति पत्नी द्वंद्व समास है, जीजा साली, जीजा साली द्वंद्व समास है, भाई बहन द्वंद्व समास है, भाई बहन, गुरु शिष्य क्या है, द्वंद्व समास है। संबंध को प्रकट करते हैं तो वो भी क्या कहलाते हैं, जहाँ समास विग्रह करते समय क्या है, समास विग्रह करते समय, समास विग्रह समास विग्रह करते समय प्यारे दोस्तों जहाँ और शब्द आ जाए, जहाँ च शब्द आ जाए, या शब्द आ जाए, अथवा शब्द आ जाए, तो वो सारे के सारे एग्जाम्पल क्या होंगे। जैसे और का प्रयोग कहाँ करेंगे हम, माता और पिता। तो जहाँ माता और पिता, ये क्या कहलाएगा हमारा समास विग्रह, द्वंद्व समास का कहलाएगा। ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद सातवीं और लास्ट जो कंडीशन है वो कंडीशन ये है, जैसे संख्यावाची शब्द आ गए, ग्यारह आ गया, ठीक है, इसके बाद पचपन शब्द आ गया, बानवे शब्द आ गया, क्या आ गया, बानवे। अगर इसके साथ कोई दूसरा शब्द ना दे तो ये अपने आप में क्या कहलाएंगे सारे हमारे द्वंद्व समास। क्यों? क्योंकि दस और एक क्या हो गया यहाँ पे, दस और एक, दस और एक, दस और एक ग्यारह। ऐसे ही प्यारे दोस्तों ये पचास, ये क्या हो जाएगा, पचास और पाँच पचपन, पचास और पाँच। ऐसे ही ये नब्बे, नब्बे और दो क्या हो जाएगा आपका, बानवे। ये सारे के सारे क्या कहलाए हमारे, ये द्वंद्व समास के उदाहरण कहलाए। तो उम्मीद करता हूँ कि इसी स्पीड के साथ में आप अगर हर चीज़ को कंप्लीट कर लोगे तो बहुत अच्छे तरीके से इसको आप कंप्लीट करोगे। इसके बाद में तीसरा समास है आपका कर्मधारय समास। कौन सा समास है? कर्मधारय समास। कर्मधारय समास में आपको ध्यान रखना, दो समास में दो पद होते हैं, उनमें से दो पद में एक कार्य होगा, कार्य को करने वाला कार्य, और दूसरा एक कार्य होगा, दूसरा कार्य को, कार्य को करने वाला, यानी कि कार्य को, कार्य को करने वाला, कार्य को करने वाला क्या कहलाता है? कर्ता कहलाता है। तो जिन सामासिक पद से कर्ता का बोध हो, जिन सामासिक पद से कर्ता का बोध हो, वो क्या कहलाते हैं? कर्मधारय समास। कैसे कहलाएंगे? जैसे स्वर्णकार, सोने से वस्तु बनाने वाला, कुंभकार, ठीक है, गढ़े बनाने वाला कुंभकार, लोहार, लोहे की वस्तु बनाने वाला लोहार, चर्मकार, चमड़े की वस्तु बनाने वाला क्या कहलाता है? चर्मकार। दूसरी जो कंडीशन है प्यारे दोस्तों वो क्या है? एक शब्द विशेषण होगा, एक शब्द विशेषण जो किसी की विशेषता को बताएगा, दूसरा वो शब्द होगा जिसकी विशेषता बताई जाएगी। ये विशेष्य हमेशा क्या होता है? संज्ञा शब्द होगा। तो विशेषण विशेष्य समास भी हम इसको कहते हैं। और विशेष्य विशेषण समास का मतलब यहाँ पे ये हुआ कि वो ये कहेगा जैसे काला सांप एक विशेषण हो गया और सांप क्या हो गया? विशेष्य। जैसे कमीना मंत्री, ठीक है, तो कमीना मंत्री में एक विशेषण दूसरा विशेष्य। ऐसे ही सुंदर स्त्री एक विशेषण दूसरा विशेष्य, शैतान छात्र एक विशेषण और दूसरा क्या हो गया? विशेष्य। ऐसे ही तीसरी जो कंडीशन है इसकी, वो तीसरी कंडीशन है उपमान उपमेय समास। क्या है?
उपमान उपमेय समास भी हम इसको कहते हैं। उपमान उपमेय समास भी हम कर्मधारय समास को कहते हैं। उपमान उपमेय का मतलब यहाँ ये हुआ कि एक यहाँ पे प्यारे दोस्तों जैसे कमल शब्द है, ये उपमान है, कमल नयन ये उपमेय हो गया। ऐसे ही यहाँ पे मर्ग नयनी एक उपमान है, दूसरा गजगामिनी गज उपमान हो गया, और गामिनी हाथी के सवाल चलने वाली गजगामिनी हो गया। चंद्रमुख, चंद्र यहाँ उपमान है और दूसरा क्या हो गया, उपमेय। तो समास होता है वहाँ जहाँ दो शब्द होते हैं, अगर दो शब्द में एक उपमान है और दूसरा उपमेय है, वो क्या कहलाएगा, उपमान उपमेय। ये यहाँ हिंदी का रिवीजन हो रहा है, short ट्रिक के माध्यम से हिंदी को सिखाया जा रहा है। तो ये सारे के सारे। चौथी short ट्रिक क्या है? चौथी short ट्रिक है एक गुण होगा और दूसरा क्या होगा, गुणी। गुण गुणी, ठीक है, गुण गुणी संबंध होगा। क्या होगा? गुण गुणी संबंध को जो बता रहा है वो कहलाता है कर्मधारय। जैसे कहा ईमानदार शिक्षक, ठीक है, ईमानदार, ईमानदार शिक्षक, ये क्या एक गुण है, दूसरा क्या है, गुणी है। कर्मठ नेता, क्या है, कर्मठ नेता, एक गुण है, दूसरा गुणी है। साहसी पुरुष एक गुण है, दूसरा गुणी है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। मेहनती छात्र या होनहार छात्र, ये क्या है, होनहार छात्र, एक गुण है और दूसरा गुणी है। तो यहाँ गुणी कौन सा है, शिक्षक, नेता, पुरुष और छात्र। और गुण क्या, ईमानदार, कर्मठ, साहसी और होनहार होना। तो ये था आपका कर्मधारय। इसके बाद चौथा जो समास है वो है आपका द्विगु समास। द्विगु समास में आपको ध्यान रखना है, द्विगु का जो शाब्दिक अर्थ होता है वो एक द्विगु का शाब्दिक अर्थ होता है संख्यावाची। द्विगु, द्विगु का क्या अर्थ होता है, संख्यावाची, ठीक है। तो दूसरा अर्थ होता है समूहवाची। दूसरा अर्थ क्या होता है द्विगु का, समूहवाची। तो कुछ शब्द ऐसे होंगे जो समूह का बोध कराएगा, समूहवाची। समूहवाची शब्द कैसे होंगे, जैसे यहाँ पे सप्ताह ले लिया सात दिनों का समूह, दशक ले लिया है दस वर्षों का समूह, शतक ले लिया सौ वस्तुओं का समूह, शताब्दी ले लिया सौ वर्षों का समूह। तो ये क्या है, हमारे द्विगु समास हैं। सहस्र भुजा ले ली, हजार भुजाओं वाली जो सहस्र भुजा है। ऐसे ही प्यारे दोस्तों यहाँ चवन्नी आ गई, चवन्नी चार आने का समूह है। पंजाब आ गया, पांच नदियों का समूह, ये क्या है, पंजाब। ये सब समूहवाची थे। संख्यावाची में यहाँ पर क्या आता है, एक से लेके दस तक पहला शब्द होगा। एक से, एक से दस तक, एक से दस तक की, एक से दस तक की संख्या, एक से दस तक की, एक से दस तक की संख्या, एक से दस तक, एक से दस तक की संख्या, संख्या पहला पद, दस पहला पद होगा और दूसरे की वो विशेषता बताएगा। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैंने ले लिया यहाँ पर एक मत, मैंने यहाँ शब्द क्या ले लिया, एक मत शब्द ले लिया। ऐसे ही मैंने दो पहर ले लिया, क्या है यहाँ पे दो पहर, यहाँ पे मैंने ले लिया प्यारे दोस्तों तिराया, यहाँ पे मैंने ले लिया चौपाया, ऐसे ही यहाँ पे मैंने लिया पंचा अमृत पंचवटी, ऐसे ही हमने यहाँ पे ले लिया षडासन छः आसन, ऐसे ही यहाँ पे ले लिया सप्तपदी सात पदों वाली, ऐसे ही यहाँ पे शब्द ले लिया अष्टांग आठ अंग हैं, यहाँ पे ले लिया नवरस, ये ऐसे ही यहाँ पे हमने ले लिया यहाँ दशरथ, ठीक है, या फिर यहाँ दस मेष दस अवतार, क्या है दस अवतार। ये सारे के सारे क्या है हमारे द्विगु समास के उदाहरण हैं। एक से दस तक की संख्या पहला पद के रूप में होगा, ठीक है, दूसरे पद की वो विशेषता बता रही होगी, दूसरा पद प्रधान होता है और या फिर समूह होगा। समास विग्रह करने के दौरान दो शब्द का प्रयोग करेगा, या तो समास विग्रह में समूह का प्रयोग होगा या फिर समाहार। तो या फिर समाहार कहाँ, समास विग्रह में। तो समास विग्रह में आपको जहाँ समूह या समाहार ये दो शब्द दिखाई दे, आंखें बंद द्विगु समास, क्या कहलाएगा, आंखें बंद द्विगु समास। आपको ध्यान रखना है, ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल होते हैं जो कर्मधारी और द्विगु के भी है और बहुव्रीहि के भी है, उनके बारे में भी बताएंगे। तो यहाँ पर प्यारे दोस्तों पांचवा जो समास है वो क्या है हमारा, बहुव्रीहि समास है। बहुव्रीहि समास बाद में बना, इसके जितने भी एग्जाम्पल हैं वो द्विगु और कर्मधारय के हैं। इसमें क्या होता है, अन्य पद प्रधान। अन्य पद का मतलब क्या होता है, पहले दो पद छोड़ के कोई तीसरा, जहाँ पहला दूसरा पद गौण हो, अन्य की प्रधानता है, वो क्या कहलाता है, वो कहलाता है बहुव्रीहि समास। कहाँ होगा, आपको ध्यान रखना है कि जहाँ पर तीसरे की प्रधानता हो, किसकी प्रधानता हो, तीसरे पद की, तीसरे पद, तीसरे पद की प्रधानता, तीसरे पद की प्रधानता हो, ठीक है। जिस नगर को बसाया या आबाद किया गया है, जिस नगर को, जिस नगर को, जिस नगर को बसाया, बसाया या जिस नगर को बसाया या आबाद किया गया हो, आबाद किया गया हो, वो भी क्या कहलाता है, बहुव्रीहि समास। तीसरी शॉर्ट ट्रिक क्या है, समास विग्रह करते समय, समास विग्रह, समास विग्रह करते समय यहाँ हम वाला वाली वाले, वाला वाली वाले अर्थात थर्ड पर्सन का प्रयोग करेंगे, या फिर जिसका जिसकी जिसके, या फिर किसका प्रयोग करेंगे, जिसका जिसकी, जिसका, जिसकी, जिसके का प्रयोग करेंगे जो हमें थर्ड पर्सन को बताएगा। तो आपको ये ध्यान रखना है प्यारे दोस्तों, जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे हमने एक शब्द ले लिया पीताम्बर। पीताम्बर में कर्मधारय भी बहुव्रीहि भी है, ये आपको ध्यान रखना है। यहाँ पे ले लिया हमने नीलकंठ, ठीक है। ऐसे ही हमने यहाँ पे शब्द ले लिया त्रिनेत्र, ऐसे ही यहाँ पे हमने शब्द ले लिया चतुर्भुज। क्या ले लिया? चतुर्भुज, ठीक है, क्योंकि इनमें संख्या भी आ रही है और ये भी मैंने दोनों को समझाया। तो ये अपने आप में पीताम्बर जो है प्यारे दोस्तों विष्णु कहलाता है, इसलिए बहुव्रीहि है। ऑप्शन में बहुव्रीहि ने तो कर्मधारय है, नीलकंठ शिव कहलाता है, तो राइट आंसर आपका बहुव्रीहि है। ऑप्शन में बहुव्रीहि नहीं है तो ये कर्मधारय का उदाहरण है। यहाँ त्रिनेत्र शिव कहलाता है, ऑप्शन में बहुव्रीहि है तो बहुव्रीहि है, नहीं है तो ये द्विगु समास का उदाहरण है। चतुर्भुज विष्णु के होते हैं, इसलिए जब तक ऑप्शन में प्यारे दोस्तों बहुव्रीहि है ये सारे बहुव्रीहि के उदाहरण हैं। जब ऑप्शन में बहुव्रीहि नहीं है <clears throat> ये दोनों क्या है, द्विगु समास के उदाहरण हैं। जब ऑप्शन में बहुव्रीहि नहीं है ये कर्मधारय समास के उदाहरण हैं। क्यों? क्योंकि ये विशेषण और विशेष्य है, ये उसके ऊपर डिपेंड करता है प्यारे दोस्तों जो आपके पास ऑप्शंस हैं, क्योंकि बहुव्रीहि का खुद का अपना कोई एग्जाम्पल नहीं है, इसीलिए ये क्या कहलाते हैं हमारे कर्मधारय द्विगु। इनमें पहला पद संख्यावाची था, ये विशेषण विशेष्य थे। ऑप्शन में बहुव्रीहि, राइट आंसर बहुव्रीहि। ऐसे जिस नगर को बसाया या आबाद किया गया है, जैसे फॉर एग्जाम्पल जयपुर, ठीक है, जोधपुर, जयपुर, जोधपुर, हैदराबाद, हैदराबाद, जयपुर, जोधपुर, हैदराबाद, और इसके बाद में क्या है, तुगलकाबाद। क्या है? तुगलकाबाद। ये सारे के सारे क्या है, बहुव्रीहि समास के उदाहरण हैं, क्योंकि जिस नगर को बसाया या आबाद किया गया हो, राजा जयसिंह के द्वारा, राजा जयसिंह, राजा जयसिंह ने बसाया है जिसे, वो क्या कहलाया, थर्ड पर्सन, जयपुर, ठीक है। राव जोधा ने, राव जोधा के, राव जोधा के द्वारा बसाया गया, बसाया गया पुर क्या कहलाता है, जोधपुर। हैदराबाद हैदर अली के द्वारा आबाद किया गया, हैदर अली के द्वारा, द्वारा आबाद, आबाद किया गया। हैदर अली ने, हम इसे भी ये भी कह सकते हैं, हैदर अली ने आबाद किया जिसे, वो क्या कहलाता है, हैदराबाद, ठीक है। तुगलक ने, तुगलक ने आबाद किया जिसे, तुगलक ने आबाद करना बसाना ही होता है, उर्दू का शब्द है। तुगलक ने आबाद किया जिसे, उसे क्या कहते हैं प्यारे दोस्तों, उसे कहते हैं तुगलकाबाद। ये था आपका बहुव्रीहि समास। समास विग्रह करने पर हम क्या करेंगे, यहाँ नीलकंठ है जिसका, तो जिसका शब्द आ जाएगा, पीला वस्त्र है जिसका, तीन नेत्र वाला, चार भुजाओं वाला, इसमें वाला आएगा, इसमें जिसका जिसके जिसके का प्रयोग करेंगे, इसलिए वो कहलाया बहुव्रीहि समास। इसके बाद प्यारे दोस्तों आपको ये ध्यान रखना है, बात करते हैं सिक्स की। सिक्स क्या है हमारा, तत्पुरुष समास है। क्या है, तत्पुरुष समास। तत्पुरुष समास में दूसरा पद प्रधान होगा, ये आपको ध्यान रखना, विशेषण विशेष्य नहीं होगा। क्या है? दूसरा पद प्रधान समास। दूसरा पद प्रधान समास क्या कहलाता है? हमारा तत्पुरुष समास कहलाता है। ये चलता है कारक चिन्हों के आधार पे। ये किसके आधार पे चलता है? कारक चिन्हों के आधार पे। जैसे यहाँ पे हमने ले लिया कर्म, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर क्या है? कर्म तत्पुरुष है। एक हमारा क्या है? कर्म तत्पुरुष है। एक दूसरा क्या है? करण तत्पुरुष है। संप्रदान तत्पुरुष होता है। एक प्यारे दोस्तों अपादान तत्पुरुष होता है। अपादान, अपादान तत्पुरुष है। क्या है? अपादान तत्पुरुष है। संबंध तत्पुरुष है। क्या है? संबंध तत्पुरुष है। और एक होता है हमारा अधिकरण तत्पुरुष। तो इसके अंतर्गत हम कारक चिन्ह के आधार पे चलेंगे। इसके अंदर कारक चिन्ह जो समास विग्रह में होंगे, यहाँ पे क्या है हमारा, ये सारे के सारे हमारे तत्पुरुष समास के हो गए। ये तत्पुरुष, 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 तत्पुरुष। और इसमें जब हम यहाँ पे लेंगे ये कर्ता, यहाँ कर्म को करण से, से और के द्वारा का प्रयोग हम समास विग्रह के दौरान करेंगे। इसमें के लिए का प्रयोग हम करेंगे। इसमें प्यारे दोस्तों से अलग होने की सेंस में हम करेंगे, से अलग होने की सेंस में से का प्रयोग। इसमें हम का के, का के की का प्रयोग करेंगे और इसमें हम में, पे और पर का प्रयोग करेंगे। कैसे करेंगे वो यहाँ पे देखो। अब इसमें जो शब्द आएंगे उनका समास विग्रह जैसे ग्रामगत, तो ये क्या हो जाएगा? गांव को गया, ठीक है। ऐसे ही आपको ध्यान रखना है यहाँ पे गुण युक्त, गुण से युक्त, ठीक है। सूर रचित, सूर के द्वारा रचित, सूर रचित, सूर के द्वारा रचित, तुलसी कृत, तुलसी के द्वारा लिखी गई तुलसी कृत। ऐसे ही यहाँ पे हम करेंगे प्यारे दोस्तों गुरु दक्षिणा, गुरु के लिए दक्षिणा, गुरु की दक्षिणा नहीं होगी, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। माल गोदाम, माल के लिए गोदाम, हवन सामग्री, हवन के लिए सामग्री। अपादान है पाप पतित, पाप से पतित है, पत भ्रष्ट है, पत से भ्रष्ट है, से अलग होने की सेंस में प्रयोग किया है। संबंध कारक है राजपुत्र राजा का पुत्र, राजधर्म राजा का धर्म, राजधर्म क्या कहलाएगा? राजा का धर्म। अधिकरण क्या कहलाएगा? गृह प्रवेश, घर में प्रवेश, गृह प्रवेश, घर में प्रवेश। वनवासी, वन में वासी। आप बीती, आप पर बीती, आप बीती, आप पर बीती। तो इसमें हमने ये सारे कारक चिन्ह प्रयोग किए समास विग्रह के दौरान। इस वजह से ये कर्म तत्पुरुष, ये करण, ये संप्रदान, ये अपादान तत्पुरुष, संबंध तत्पुरुष और ये कहलाया अधिकरण तत्पुरुष। 20 मिनट के शो में पूरा समास कंप्लीट हो गया, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। इसके लिए क्या करना पड़ेगा? दो बार सुनना पड़ेगा आपको, एक तो अभी और दूसरा एक बार और स्पीडोमीटर लगा के, तब जाके बात बनेगी। सभी दोस्तों को नमस्कार, धन्यवाद। तो आज के ग्रुप का ये रिवीजन है आपका, ये वे short ट्रिक है जो 12 मिनट में आप क्वेश्चन करने हैं, ये आपको ध्यान रखना।
ये वाला आपका टॉपिक कंप्लीट। कल विराम चिन्ह को देखेंगे शॉर्ट ट्रिक के माध्यम से। सभी दोस्तों को नमस्कार, धन्यवाद।